Hello everyone welcome to my channel my name is Sarthak और इस वीडियो में मैं बात करूंगा अपने IBPS CLERK का जो प्री का SCORECARD था, ठीक है, और आपको किस तरह से IBPS CLERK के लिए तैयारी करनी चाहिए। और स्पेशली ये जो वीडियो है ये सिर्फ प्री के लिए है, क्योंकि देखो आपको एग्ज़ाम में सिलेक्ट होने के लिए बेसिकली निकालना तो प्री और मेंस दोनों ही है, बट मैंने जितना ऑब्ज़र्व किया है पिछले एक दो साल में, वो क्या हुआ है, आ, हम लोग तैयारी तो अच्छे से करते हैं, हम मेंस के लिए भी कॉन्फिडेंट होते हैं, बट होता क्या है, प्री की उतनी अच्छे से प्रैक्टिस नहीं करते और प्री में एक दो मार्क्स का भी अगर फ़र्क आता है तो पूरा हमारा जो तैयारी होती है वो पूरी वेस्ट हो जाती है, ठीक है। फिर हमें कोई और एग्ज़ाम देना पड़ता है, ठीक है। हम ये निकाल सकते थे, हम डिज़र्व करते थे, बट एक हमारी स्पीड नहीं बनी, ठीक है, उसकी वजह से हम इसमें लैग कर गए थोड़ा सा और ये एग्ज़ाम हमारा वेस्ट हो गया, ठीक है। तो हमें क्या करना चाहिए और कैसे करना चाहिए, ठीक है, वो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। क्योंकि मैंने पिछली बार 2022 में जो रिक्रूटमेंट था उसमें मेरा सिलेक्शन हुआ है और मुझे यूनियन बैंक मिला है, ठीक है। तो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको कैसे IBPS CLERK को फोकस करना चाहिए, ठीक है। और बेसिकली ये जो वीडियो है ये सिर्फ प्री के लिए है, मेंस के लिए मैं कोई दूसरी वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। सबसे पहले आप स्क्रीन पे देखो, जो आपको SCORECARD दिख रहा है ये मेरा SCORECARD है 2022 का। 4 सितंबर को एग्ज़ाम था, ठीक है। आप इंग्लिश में स्कोर देखिए 30 आउट ऑफ 23.75, ठीक है। कुछ मिस्टेक्स हो गए होंगे क्योंकि इंग्लिश में एक्यूरेसी का थोड़ा पंगा रहता है। मैथ्स में आप देखिए 33.50, आई थिंक नॉर्मलाइजेशन हुआ होगा, वरना तो इतने मार्क्स बनते नहीं है, ठीक है। फिर रीजनिंग की बात करें तो 31.75, जो कि मैं उम्मीद कर रहा था 35 आएंगे बट नहीं आए, ठीक है। आ, क्योंकि मुझे याद है मैंने 96 अटेम्प्ट किए थे तब जाके 89 नंबर कुछ आए हैं, ठीक है। और जिसको भी एग्ज़ाम का रिव्यू देखना है IBPS CLERK का 2022 में जो मैंने दिया था वो मेरे चैनल पे है, आप लोग जाके देख सकते हैं, ठीक है। और आप देख सकते हैं कट ऑफ थी एटी सॉरी 84.5 और मेरे जो मार्क्स थे वो थे 89, ठीक है। और इसको देखो मैंने कैसे अचीव किया। देखो सिंपल सा है, जो भी मैं बोलूँगा, जो मैंने अप्लाई किया है, जो मैंने करा है एक्चुअली में, ठीक है, वो सिंपल सा मैं आपको बताऊंगा, ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। कुछ कोर चीज़ों पर फोकस करना है। जैसे देखो सबसे पहले आपका सिलेबस एकदम कंप्लीट होना चाहिए, और अगर नहीं भी है, कुछ परसेंट है, मान लो आपका 60% सिलेबस है, 70% सिलेबस है, तब भी आपका प्री निकलेगा, ठीक है। मेंस में थोड़ा बहुत हो सकता है कि आप थोड़ा फंसे, बट आपको प्री के लिए जो मैं बता रहा हूँ ये मैंने खुद फॉलो किया है और आप मार्क्स देख सकते हैं, ठीक है। और जो भी पेपर निकालता है वो कहीं ना कहीं से फॉलो करता है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ इंग्लिश सेक्शन की, देखो, इंग्लिश के लिए, मैथ्स के लिए और रीजनिंग के लिए, तीनों के लिए एक ही चीज़ इंपॉर्टेंट है जो आपका एग्ज़ाम आपको निकाल के देगी। हर एग्ज़ाम का जो प्री होगा वो आप डेफिनेटली निकालेंगे और उसके लिए सबसे जो बड़ा आपके पास टूल है वो है मॉक्स। और मॉक्स में भी मैं पर्टिकुलरली बोलूँगा सेक्शनल मॉक, ठीक है। देखो, मैं क्या करता था, मेरा जो टोटल फोकस रहता था वो रहता था सेक्शनल मॉक्स के ऊपर। देखो, सिलेबस मेरा पूरा था बट सेक्शनल मॉक्स पे मैंने कभी ध्यान नहीं दिया, ना मॉक्स पे उतना मेरा ध्यान था। इस बार मैंने क्या किया, इस बार मैंने कहा कि एक हफ्ते में सात दिन, तो शुरुआत के जो पाँच दिन होंगे मंडे से फ्राइडे, <clears throat> मैं हर दिन तीनों सेक्शन के डेली एक एक मॉक्स दूंगा, ठीक है। तो इंग्लिश का एक मॉक सेक्शनल, मैथ्स का एक मॉक, रीजनिंग का एक मॉक, ठीक है। ऐसे अगर मैंने एग्ज़ाम से दो महीने पहले लगातार कर दिया तो साठ दिन, ठीक है, सिक्सटी डेज इंटू तीन, मतलब आप एक सौ अस्सी सेक्शनल मॉक्स दे चुके हो, साठ हर सब्जेक्ट के, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको जब सेक्शनल मॉक देना है तो वो पाँच दिन, जैसे आपने मंडे से फ्राइडे रोज सेक्शनल मॉक दिए, अब आता है सैटरडे और संडे। सैटरडे संडे को आपका ये होना चाहिए आप कुछ नया नहीं करोगे, सिर्फ जो आपने ये सेक्शनल मॉक लगाए हैं उनको अच्छे से एक बार रिवाइज करोगे, उनको देखोगे, उनमें जो क्वेश्चन में आप फंसे उनको दोबारा लगाओगे, ठीक है, और अपने जो शॉर्ट कमिंग्स हैं उनको देखोगे। तो ये तो हो गया सेक्शनल मॉक, जो कि बहुत कारगर होगा। अगर आपने इसको एक से दो महीने कर दिया, आप खुद अपने मार्क्स देखना, खुद अपनी स्पीड देखना, ठीक है। मेरी जो स्पीड लास्ट में आई थी ना, मैं आपको बताता हूँ, मैथ्स मेरा पंद्रह से सोलह मिनट में कंप्लीट हो जाता था, कभी-कभी इससे कम में भी हो जाता। रीजनिंग तो बहुत जल्दी होता था, पंद्रह मिनट, ठीक है। इंग्लिश में हम पूरा टाइम लगाते हैं क्योंकि बीस मिनट में भी एक्यूरेसी कभी पता नहीं लगती है, ठीक है। कभी-कभी ट्वेंटी एट आते थे, कभी ट्वेंटी नाइन आते थे मॉक्स में, बट एग्ज़ाम में एक्यूरेसी का थोड़ा रहता है पंगा, ठीक है। तो आप ये देखो, सबसे मेन जो मैंने आपको बताया वो बताया सेक्शनल मॉक, ठीक है। अभी से लगाना चालू कर दो। और अब बात करते हैं मॉक्स कैसे लगाने हैं, ठीक है। देखो, मॉक्स के लिए आपको सिंपल रखना है, अल्टरनेटिव डे पे एक मॉक लगाना है या हर, हर तीन दिन में एक बार मॉक लगाना है, ठीक है। मेरा जो सजेशन रहेगा वो रहेगा अल्टरनेट डे। क्यों? क्योंकि जो पाँच दिन होंगे मंडे से फ्राइडे, उसमें आप लगाओगे ट्यूसडे को और थर्सडे को बस, ठीक है। फिर सैटरडे संडे तो आपको उसका रिवीजन करना ही है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अल्टरनेट डे पे एक फुल मॉक, जो फुल लेंथ मॉक होता है वो लगाना है, ठीक है। और अगर किसी के पास किसी भी कंपनी का मॉक हो, कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, उसी को फॉलो करो। अगर आपको कोई बोल रहा है कि ऑलिव बोर्ड का है, स्मार्ट कीड़ा का अच्छा है, गाइडली ले लो, ये ले लो, ठीक है, कुछ नहीं है, जो आपने ख़रीदा है वो बेस्ट है, ठीक है। और मैं आपको एक सजेशन भी दूंगा, जितना मैंने देखा है जो मॉक्स सबसे क्लोज टू एग्ज़ाम्स रहते हैं, मतलब जो मैंने दिए हैं, ठीक है। मेरे पे जो था वो तो था स्मार्ट कीड़ा और गाइडली, ठीक है, ये दोनों मेरे पे थे। मगर जो मैं कभी-कभी जब लगाता था तो मैंने देखा है ऑलिव बोर्ड और गाइडली के जो मॉक्स लेते हैं वो क्लोज टू एग्ज़ाम रहते हैं, मतलब एग्ज़ाम का ही लेवल एकदम आपको उतार के दे देंगे। मैं प्री की बात कर रहा हूँ, ठीक है, मेंस की बात नहीं कर रहा हूँ, प्री की बात कर रहा हूँ। मतलब जो पिछले साल एग्ज़ाम आया होगा उसी पैटर्न पे पूरा एकदम एग्जामिनेशन जिस लेवल का होता है, ठीक है। क्लर्क का जो प्री होता है ईजी लेवल होता है, बट लोग फंसते कहाँ हैं? फंसते हैं सिर्फ स्पीड पे। अगर आपने एक लाइन गलत पढ़ी, आपका क्वेश्चन गया, आपका टाइम वेस्ट होगा, ठीक है। तो इसके लिए जो मेन चीज़ होती है वो होती है आपकी स्पीड, और वो आएगी कैसे? Sectional mock plus alternate day पे फुल लेंथ मॉक, ठीक है। मॉक्स का टेंशन की ज़रूरत नहीं है, जो आप पे एक मॉक है वो आपको देना है, मगर अच्छे से देना है, ठीक है। उस पर एकदम एक एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि इन्होंने ये पूछा है तो मुझको ये चीज़ आती है, ठीक है। तो मेरा यही सजेशन है जो मैंने फॉलो किया था, मैं आपको बताता हूँ जिससे फ़ायदा होता है, ठीक है। आप कितनी भी तैयारी कर लो, अगर आप मॉक्स नहीं लगाओगे ना तो एग्ज़ाम क्या होगा, दस में से एक बार ऐसा होगा कि आपका एग्ज़ाम सही चला जाएगा। क्यों? क्योंकि वो चीज़ आपको उस दिन फ़र्क नहीं पड़ा। तो और नाइन टाइम्स क्या होगा कि आपका कहीं आप फंस गए, क्यों? क्योंकि आपकी प्रैक्टिस में कमी थी, ठीक है। तो आपको सिंपल रखना है चीज़ों को, कोई न्यूज़पेपर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई बोल रहा है न्यूज़पेपर पढ़ो, फालतू का आपका टाइम वेस्ट होगा। इंग्लिश में जो आरसीज होते हैं मॉक्स में वो सफिशिएंट रहते हैं। मैंने भी स्टार्ट किया था न्यूज़पेपर, बट कोई फ़ायदा नहीं हुआ, ठीक है। आपको सिर्फ करना है जो उसके आरसीज हैं सेक्शनल मॉक्स के मॉक्स के, उसको थोड़ा टाइम दो और अच्छे से पढ़ो, ठीक है। एक एक लाइन का मतलब समझ, मतलब समझ लो कि क्या लिखा है, ये क्वेश्चन कैसे हो रहा है, क्या क्वेश्चन वो पूछ रहा है। अगर आपने इतना कर लिया ना, आपको एग्जाम में फ़र्क दिखेगा, आप कितनी जल्दी करोगे और कितनी जल्दी समझ के करोगे, ठीक है। सेम और साथ में साथ आप मेंस का तो कुछ ना कुछ पढ़ ही रहे होंगे, ठीक है। अभी सिर्फ ये वीडियो मैं प्री के लिए बना रहा हूँ, तो जो आपको मैंने बताया है उससे मुझे फ़ायदा मिला है, ठीक है। आप लोग भी करके देखना, एंड मोस्टली सब ये करते ही हैं जिनका भी एग्ज़ाम निकलता है, ठीक है, वो सेक्शनल मॉक और मॉक्स पे फोकस ज़रूर करते हैं, ठीक है। तो यही था मेरी तरफ से इस वीडियो में। एंड uh, मैं अपने बारे में बता देता हूँ, uh, जो भी इस चैनल पे नए हैं, मैंने uh, 2022 में IBPS clerk clear किया था, ठीक है। SBI PO का मैंने इंटरव्यू तक मैं गया था, बट इंटरव्यू अच्छा नहीं गया था, तो इसलिए फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ। एंड IBPS clerk में मेरा सिलेक्शन हो गया था यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे वीडियोज़ हैं, मैं डालता रहता हूँ, ठीक है। और जो भी चैनल पे नए हैं आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, कुछ भी आपके डाउट हो वो आप मेरे से पूछें, ठीक है। और जो भी मैं स्ट्रेटजी बताता हूँ वो आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो बस यही था इस वीडियो में, and thank you for watching this video, thank you.